Hey guys, welcome back to the channel Education and Sarkari Documents. Education and Sarkari Documents पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैंने वीडियो अपलोड किया चैनल पर कि आप आधार कार्ड सेंटर कैसे खोलें। उसके बाद आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट्स आए कि किस टाइप का EXAM आता है और उस EXAM की तैयारी के लिए मैं हर रोज या दूसरे तीसरे दिन आप लोगों के लिए लेक्चर अपलोड करती हूँ जिसमें कि हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। इसके साथ ही अगर आप जानना चाहते हैं कि आधार सेंटर में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, आ, कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितने मार्क्स का PAPER होगा, कितने पासिंग मार्क्स होंगे, इसके लिए भी वीडियो चैनल पर अपलोड कर दी गई है, वो भी आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं बात करती हूँ, अगर आप लोग भी आधार सेंटर के लिए EXAM देने वाले हैं तो कैसे आप MOCK TEST दे सकते हैं। ये MOCK TEST है जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर अवेलेबल है। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी ताकि आप इजीली इस क्वेश्चन PAPER को देख पाएं, ATTEMPT कर पाएं और आपको वही क्वेश्चन एज इट इज मिलेंगे कि जो क्वेश्चन हम हर रोज लेक्चर्स में करते हैं। तो क्वेश्चन की पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आप चाहते हैं जो 510 क्वेश्चन है उन्हीं में से PAPER बन के आता है आधार सेंटर के ऑपरेटर के लिए, Supervisor के लिए। टोटल 510 क्वेश्चन है जिसमें से आपको 110 क्वेश्चन एज इट इज आपके EXAM में देखने को मिलेंगे। तो नीचे पीडीएफ का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये टेस्ट स्ट्रक्चर है for UID certification of operator या फिर Supervisor का अगर आप ले रहे हैं तो उसके लिए 25 नंबर के क्वेश्चन है, 25 मिनट है। तो आप इस तरीके से यहाँ पर स्टार्ट दी टेस्ट पर क्लिक कर सकते हैं और आप जान सकते हैं कि आपका आ, कैसा EXAM का इंटरफेस इस तरीके का ही होगा। ऑनलाइन ही EXAM होता है। यहाँ पर आपको कैंडिडेट आईडी मिलेगी, यहाँ पर कैंडिडेट नेम मिलेगा। ये देखिए UIDAI ऑपरेटर और Supervisor इस तरीके से, क्योंकि ऑपरेटर और Supervisor का टेस्ट एक ही होता है, डिपेंड करता है आपके मार्क्स पे कि आपको कौन सा सर्टिफिकेट मिलेगा। और अगर आपको जानना है कि कितने मार्क्स लेने चाहिए पास होने के लिए और कितने मार्क्स पर आपको ऑपरेटर का मिलेगा, कितने मार्क्स पर Supervisor का, तो वो वीडियो में अपलोडेड है, आप जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर आपकी डेट होगी, जैसे कि मैं आज ये वीडियो बना रही हूँ सैटरडे 16 अक्टूबर को, तो यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको टाइम शो करेगा कि कितना टाइम आपके EXAM के लिए बचा है। यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे सेक्शन, तो UIDAI आधार यही है EXAM, तो आप इसके बाद स्टार्ट EXAM पर क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आपका इंटरफेस होगा। तो इस पे आप एक एक करके पूरे के पूरे यहाँ पर, वैसे तो 110 क्वेश्चन होते हैं टोटल, तो 110 क्वेश्चन तक का यहाँ पर आपको दिखा रखा है। तो इस तरीके से आप आराम से अपना ATTEMPT कर सकते हैं और ये देख सकते हैं कि आपके कितने सारे क्वेश्चंस के आंसर सही है कि नहीं है। देखिए टॉपिक 9 यानी कि टोटल 9 चैप्टर हैं। हर एक चैप्टर में जितने जितने क्वेश्चन हैं और किस चैप्टर में से कितने नंबर के मार्क्स आएंगे, कितने नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, वो भी चैनल पर वीडियो अपलोडेड, आप जाकर देख लीजिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन से अगर आप शुरू करेंगे, देखिए who among the following has established UIDAI by passing Aadhaar Act 2016, किसने जो है किया ये, इस तरीके से क्वेश्चंस होंगे आपके। ठीक है, मान लीजिए मुझे बी ऑप्शन सेलेक्ट करना है और फिर इसको क्या कर देना है, आप लोगों ने सबमिट कर देना है, सबमिट EXAM.
मैं सॉरी मैंने EXAM सबमिट कर दिया है तो ये मैंने कंप्लीट कर दिया आपका। आप गो टू टेस्ट दोबारा से जा सकते हैं यहाँ पर। इस तरीके से आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे तो इस तरीके से आपके पास क्वेश्चंस आते जाएंगे और आपको क्वेश्चंस यहाँ पर जैसे आप ATTEMPT कर लेंगे तो आपका ग्रीन हो जाएगा। अब मैं मान लीजिए इसको मुझे ATTEMPT करना ही नहीं है, मैंने सीधा नेक्स्ट कर दिया तो यहाँ पे मेरे पास थर्ड क्वेश्चन आ जाएगा। तो ये टॉपिक वाइज आपको दिख रहे हैं कि पहला जो चैप्टर है Introduction to UIDAI Aadhaar है, इसके आपके कितने क्वेश्चंस आएंगे, फिर रजिस्ट्रार से कितने क्वेश्चंस आएंगे। आप किसी क्वेश्चंस को बुक मार्क भी कर सकते हैं, इस तरीके का निशान आ जाएगा ताकि आप उसको बाद में रिव्यू कर पाएं। अगर आप ATTEMPT करेंगे तो आपका ग्रीन हो जाएगा जैसे मैंने किया है। बीच वाले मैंने कोई ATTEMPT किया नहीं है तो नॉन ATTEMPT में ये ग्रे ही रहेगा। नॉन ATTEMPT और मार्क्ड है वन तो ये इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। और ATTEMPT करके अगर मैंने मार्क किया है, मान लीजिए मैंने यहाँ पर आ, कोई भी ऐसे करके फोर ऑप्शन सेलेक्ट करा और अब मैंने इसको नेक्स्ट कर दिया, तो ये मैंने ATTEMPT करके मार्क करूंगी तो इस तरीके का आपका ग्रीन यहाँ पर हो जाएगा। सॉरी मैंने बुक मार्क नहीं किया, एक और करते हैं। ये मैंने ATTEMPT किया, मैंने इसको बुक मार्क किया और मैंने नेक्स्ट कर दिया। तो ये निशानों से आप यहाँ पे इजीली जज कर पाएंगे। तो टोटल के टोटल 110 क्वेश्चन है। आप आराम से यहाँ पर MOCK TEST दे सकते हैं ताकि आपकी एक बार पहले तैयारी हो जाएगी कि किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे। आप यहाँ से अपने व्यू प्रोफाइल की डिटेल्स भी देख सकते हैं, ये डमी प्रोफाइल हमने खोला हुआ है और इंस्ट्रक्शंस भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगी कि अगर आप EXAM देने जा रहे हैं तो एक बार इस EXAM को जरूर देखें और आपको इससे ये भी पता चल जाएगा कि जो पीडीएफ से मैं क्वेश्चन करवाती हूँ वो आप लोगों के लिए कितनी हेल्पफुल है और चैप्टर में क्वेश्चन फिक्स हैं, उससे ये भी आपको पता चल जाएगा कि किस चैप्टर से कितने सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो आधार सेंटर से EXAM से रिलेटेड जितने भी आप लोगों के पास क्वेश्चंस हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। इसी तरीके से टोटल नौ के नौ चैप्टर्स में आप सभी के सभी क्वेश्चंस देखिए। अगर आप चाहते हैं मैं ये PAPER भी आप लोगों के लिए करवाऊं ताकि आप लोगों को यहाँ से भी आंसर पता चल जाए, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। जल्द ही मैं ये पूरे के पूरे 110 क्वेश्चन भी आप लोगों को एक वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगी। तो इस वीडियो में था दोस्तों इतना ही। इसी तरीके से और आधार सेंटर, सीएससी सेंटर और सरकारी स्कीम्स, Education से रिलेटेड वीडियो चैनल पर आती रहती हैं। तो अगर अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल पाए। तो thank you so much, bye bye, take care.